यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में बगैर अनुमति के संदल निकालने से उपजा विवाद आखिरकार थाने में जा पहुंचा। इस मामले में जहां दिग्रस पुलिस ने पुलिस से हाथापाई सहित अन्य आरोपों में पार्षद सैयद अकरम और अन्य को हिरासत में लिया है, वहीं पूर्व पार्षद सैयद अकरम ने भी पुलिस पर कथित रूप से गैर कानूनी तरीके से लाठीचार्ज का आरोप किया है।
शुक्रवार को शहर के नूर अली शाह बाबा दरगाह के उर्स शरीफ के मौके पर चादर चढ़ाने के लिए मोतीनगर परिसर से संदल का आयोजन किया गया था। यह संदल कच्ची चौक और घंटी बाबा परिसर में पहुंचा ही था कि वहां दिग्रस पुलिस थाने के पुलिस निरीक्षक पांडुरंग फाड़े और संदल के कथित रूप से आयोजक पूर्व पार्षद सैयद अकरम के बीच विवाद हुआ। इस दौरान जहां पुलिस निरीक्षक फाड़े ने बगैर अनुमति के संदल निकालने का हवाला देते हुए मामले दर्ज कर लिए, वहीं पूर्व पार्षद सैयद अकरम ने संदल में शामिल युवाओं पर पुलिस द्वारा गैरकानूनी तरीके से लाठीचार्ज करने का आरोप किया है। इस पूरे विवाद के बाद पुलिस निरीक्षक पांडुरंग फाड़े ने खुद बतौर शिकायतकर्ता के रूप में शिकायत दर्ज की है, जिसमें संदल को वापस ले जाने के आह्वान को नजरअंदाज करने, पुलिस के साथ विवाद कर सरकारी कार्य में बाधा उत्पन्न करने, हाथ उठाने, भीड़ जमा करने, कोरोना दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने का आरोप करते हुए धारा तीन सौ तिरपन, एक सौ अठासी, एक सौ छियासी, दो सौ उनसत्तर, दो सौ सत्तर, एक सौ तिरचालीस सहित 135 के अनुसार मामले दर्ज कर लिए हैं। सूत्रों ने बताया कि इस मामले में पूर्व पार्षद सैयद अकरम सैयद उमर और सैयद हुसैन सैयद अनवर को हिरासत में लिया गया है। वहीं अन्य लगभग 40 लोगों के खिलाफ कार्रवाई के संकेत मिल रहे हैं। इस मामले में आगे की जांच उपविभागीय पुलिस अधिकारी आदित्य मीरखेलकर के मार्गदर्शन में सहायक पुलिस निरीक्षक विजय रत्न पारखी कर रहे हैं। मालूम हो कि बीते दिनों संत सेवालाल महाराज जयंती के मौके पर कुछ युवाओं द्वारा बाइक रैली निकालने की चेष्टा की गई थी, जिसमें शामिल 20 से 25 युवाओं को पुलिस ने तंबी देते हुए उनकी बाइक रैली को तत्काल विसर्जित किया था। कुल मिलाकर देखा जाए तो किसी भी उत्सव त्योहार के जश्न में कानूनी शर्तों का उल्लंघन किसी भी तरह से हितकारक नहीं हो सकता। ऐसे में अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखने और कानून का पालन करना नागरिकों का पहला फर्ज है। वहीं कानून के रखवालों को भी जनभावनाओं के तहत सूझबूझ दिखाना आवश्यक है, ताकि शांति और सौहार्द के लिए मशहूर दिग्रस जैसे शहर में सामाजिक सद्भाव और एकजुटता पर कोई आंच न आ सके। BCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।